इस वीडियो में मैं आपको Mercedes car से जुड़े facts के बारे में बताएंगे Mercedes पूरी दुनिया में काफी popular है और ये लगदरी car बनाती है उससे पहला आपसे request है guys इस चैनल को आप subscribe कर लेजिस साब को इस तरह की वीडियो समय समय पर मिलती रहे तो चलिए जानते है Mercedes car के बारे में नमबर वन इस कंपनी की शुरुवात 1926 में जर्मन के Carl Bench ने गी थी इस लोगों में दे गए त्री लाइन को डिप्रेजेंट करते हैं Land, Water, Air को क्योंकि जिस किसी ने भी इस लोगों को डिजाइन किया था उसका मानना था कि फ्यूचर में ये कंपनी Land, Air, Water पे दोनने वाले वाहन बनाएगी इस लोगों में एक ओल लाइन को एड़ किया जाना था जो रिप्रेजेंट करता है स्पेस को लेकिन किसी कारण से उसको एड़ नहीं हो सका इस कंपनी दुआरा बनाया पहला मॉडल है Bench Petter Motor Wagon जिसे 8085 में लॉंच किया गया था इस कार में वन लीटर का सिंगल स्लेंडर इंजन दिया गया था और इस कार में आपको 16 किलो मेटर की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती थी नमबर टू, Mercedes दुआरा बनाया गया अब तक का सबसे सस्ता मॉडल है Mercedes A-Class Lumission यह कार पैट्रोल और डीजल दोनों में आवेलेबल है और बात करें इसके एक शोरूम प्राइज की इंडिया में इसके एक शोरूम प्राइज है 41 तो 50 लेग रुपीज और वहीं बात करें अगर Mercedes दुआरा बनाया गया अब तक के सबसे महंगे मोडल की तो वह है Mercedes Bench SLR MC Lorraine 999 इस कार के wheels, headlights, door, skills, indicators, steering wheel और कार के switch gear को 24 karat के gold से cover किया गया है इस कार में 5.4 liter का engine लगा हुआ है इस कार की top speed है 340 km per hour और बात करें प्राइस की वह है 10 million dollar लगबग 74 crore रुपे नमबर 3, आपने self driving car के बारे में तो जरूर सुना होगा लेकिन क्या कभी आपने self driving truck के बारे में सुना है दरासल Mercedes ने 2017 में अपने self driving truck को लोगों के सामने introduce किया था इस truck में दो अलग-अलग color के LED light दिये गए हैं white और blue, white color driving mode के लिए और blue color self driving mode के लिए इस truck में radar sensor और 360 visibility camera दिये गए हैं जो की road को scan करते हैं नमबर 4, इस company का headquarter Germany के stud court में स्थित है इस company में 1,64,000 से भी जादा employees काम करते हैं और ये company एक साल में 3,25,000 से भी जादा car बना कर बेज देती है इस company द्वारा बनाई गई अब तक की सबसे fascist car का नाम है Mercedes AMG GT 63S इस car में 450 liter का V8B turbo engine लगा हुआ है जो की 630 का horsepower और 664 NM का torque generate करता है और बात करें इस car के top speed की तो इस car के top speed है 313 km per hour और बात करें इस car के price की तो इस car के price है 2.57 करोड रुपे नमबर 5, Mercedes Benz W196 model 2016 में एक auction में 30 million dollar में बेका गया था इस car ने 1954 और 1955 में world championship grand pickup ने नाम कर रखा है इस company के सबसे popular और सबसे ज़्यादा बेकी गई models का नाम है Mercedes C class, Mercedes E class, Mercedes S class, Mercedes G class, Mercedes G LE class, Mercedes GLS class, Mercedes AMG GT, Mercedes A class, Mercedes CLA class नमबर 6 परियावरण को दिहान में रखते वे जो company परियावरण की शुरक्षा पर दिहान देते हैं उनके लिए company अपनी गाडियों को सुधारने में लगी हुई है क्या आपको पता है Mercedes Bench की गाडियां 30 देशों में सपलाई होती है और गाडियों द्वारा छोड़े जाने वाली carbon dioxide की बात की जाए तो उसका सबसे कलत लेवल Mercedes से निकलता है जो की बिल्कुल भी अच्छा नहीं है साथ ही mandated fuel फर खड़ी ना उतरने के कारण इस company पर 210 प्रोड का fine भी लग चुका है लेकिन इससे बचने के लिए company गाडियों में सुधार करने के साथ partnership का साहरा ले रही है ताकि वे अपने लक्षे को प्राप्त कर सके नमबर 7 आपको जानकर हैरानी होगी Mercedes company दुनिया की पहली ऐसी company बनी जिसने रोबोट कार बना कर तयार किया Mercedes ने दुनिया की पहली रोबोट कार बनाई जो बिना किसी मानवे छेट चार के कहीं भी जा सकती है इसे Mercedes के employees दुवारा सफलता पुर्वक बनाया गया इस गारी का परिक्षन भी किया गया जिसमें इसे जर्मनी के Denmark तक बिना किसी मानवे के चलाया गया जो की 158 किलो मेटर एक लंबी यात्रा थी आपको जानकर हैरानी होगी कि बिना किसी मानव के छेट चार के ये गारी अपनी दूरी तैय करने में सफल रही साथ ही इस गारी से जोड़ी लिमिटेशन को भी तोड़ कर दिखा दिया जैसा कि आप जानते है Mercedes S के लास को लक्सीरियस कारों में गिना जाता है इस कार में एक स्पेशल किस्म का पर्फ्यूम प्रोवाइड किया जाता है जो की चार अलग-अलग मोड्स में आता है जैसे कि फ्री साइड मोड, स्पोर्स मोड, नाइट लाइफ मोड और डाउन टाउन मोड नमबर नाइन क्या आप जानते हैं भारत के राष्टपती काले रंग की मर्सेडीज बेंज S600 पुल्मोन गार्ड का इस्तेमाल करते हैं ये कार लगपग 21 फिट लंबी है और ये कार VR10 बैलिश्टिक आर्मर से बनी हुई है ये कार भारी गन के हमले से अपने यात्रियों को बचा सकती है इस कार के इतने कवज के कारण इस कार का वजन 5000 किलो क्राम है बस दोस्तों इस वीडियो में तई आपको इन मैसे कौन सा फैक्ट सा अच्छा लगा और अगर आपको मोका मिले तो आप मर्सडीज कार का कौन सा मॉडल खरी देंगे हमें कमेंट में बताइएगा और उमीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आयागा वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के ताश शेयर कीजेगा वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा हमें कमेंट कीजेगा अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा मिलते हैं अंगले वीडियो में